नमस्कार, मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं किस प्रकार से आप अगर यदि आप नया Laptop लेते हैं उसमें अगर यदि आपका SSD आपका ड्राइव है तो उसको किस प्रकार से आप partition कर सकते हैं, ये पूरा डिटेल्स आपको बताते हैं। तो जैसे ही आप न्यू Laptop बाय करते हैं तो इसमें देखिए आपको C drive में ही सारा मेमोरी मिलता है। जैसे कि ये देखिए जो है मेरा जो जो Laptop का जो टोटल मेमोरी है SSD ड्राइव है इसमें, तो देख सकते हैं सारा जो है वन ड्राइव में शो कर रहा है। तभी आपको बताएंगे ओनली देखिए यहाँ पर अभी C drive शो कर रहा है, तो इसको किस प्रकार से आप डी ई एफ जेड तक आप बना सकते हैं अलग अलग ड्राइव, उसमें जितना मेमोरी आपको रखना है रख सकते हैं। तो इसी मेमोरी से आपका वो डिवाइड हो जाता है। तो चलिए आपको बताते हैं किस प्रकार से आप जो है अलग अलग ड्राइव बना सकते हैं, अलग अलग मेमोरी का ड्राइव किस प्रकार से आप बना सकते हैं, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको बताते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, अपना Laptop का जो ये नीचे में देखिए आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसमें आपको टाइप करना है कंप्यूटर मैनेजमेंट। देख सकते हैं इस प्रकार से कंप्यूटर मैनेजमेंट, देखिए इस प्रकार से आपको टाइप करना है। देख सकते हैं इस प्रकार से टाइप करने के बाद यहाँ पर देखिए कंप्यूटर मैनेजमेंट का एक आपको ऐप मिल जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस ऐप को आपको क्लिक करके ओपन कर लेना है इस प्रकार से। देखिए जैसे ही क्लिक करते हैं इसमें कंप्यूटर मैनेजमेंट में, तो इस प्रकार का आपको इंटरफेस यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए जो है लेफ्ट साइड में एक आपको मेन्यू ऑप्शन मिल जाता है, तो इसमें देखिए आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन मिलता है, इसमें देखिए आपको एक डिस्क मैनेजमेंट का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। इस ऑप्शन में आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ जैसे ही क्लिक करते हैं तो देखिए इस प्रकार से जो आपका ड्राइव है वो सारा यहाँ पर आपका शो करेगा। देख सकते हैं यहाँ पर जो है डिस्क जीरो partition वन है, उसके बाद partition फोर है, इस प्रकार से सारा डिटेल्स मिल जाएगा। तो आपका जो टोटल मेमोरी है यहाँ पर देखिए नीचे में आपको ऑनलाइन देखिए चार सौ छिहत्तर जो है अभी यहाँ पर जीबी यहाँ पर शो कर रहा है, देख सकते हैं मेरा। तो इसको अभी आपको दिखाएं किस प्रकार से आप अलग अलग ड्राइव बना सकते हैं। तो अभी सिर्फ यहाँ पर देखिए C drive यहाँ पर बना हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसमें जो है आपको देखिए यहाँ पर जो C drive है इसी में आपको राइट क्लिक करना है, देख सकते हैं यहाँ पर आपको आ जाना है। देखिए सी लोकल डिस्क सी, इसमें आके आपको राइट क्लिक कर देना है। तो इसमें जैसे ही राइट क्लिक करते हैं तो देखिए ये सारा ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन मिल जाता है श्रिंक वैल्यू, तो इस ऑप्शन में आपको यहाँ पर क्लिक करना है, श्रिंक वैल्यू में आपको क्लिक करना है। तो थोड़ा सा आपको वेट करना है, जो आपका मेमोरी है, जो हार्ड डिस्क का आपका टोटल वॉल्यूम है वो यहाँ पर आपका डिटेल्स आ जाएगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना है, देखिए कैलकुलेट कर रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये टोटल जो आपका हार्ड ड्राइव या फिर अगर यदि SSD ड्राइव है आपका, तो इसका सारा यहाँ पर आपको मेमोरी यहाँ पर सारा डिटेल्स मिल जाता है। तो ये आपका एमबी में शो करता है, देख सकते हैं यहाँ पर। देखिए यहाँ पर जो है ये चार लाख सतासी हज़ार दो सौ उनहत्तर एम बी है। तो इसको आप एम बी को आप जी बी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, गूगल में जाके आप जो है कन्वर्ट कर सकते हैं उसको। तो यहाँ पर देखिए आपका जो है अभी टोटल जो है C drive में ही टोटल मेमोरी है। तो हमको जो है एक न्यू हमको यानी कि अलग ड्राइव आपको हमको अभी अगर यदि बनाना है तो उसके लिए आपको जैसे कि यहाँ एम बी है, एम बी में दिया हुआ है, तो इसको आपको गूगल में आपको डाल देना है यहाँ पर एम बी टू जी बी कन्वर्टर यहाँ पर इस प्रकार से आपको टाइप कर देना है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आ जाएगा कन्वर्टर, यहाँ पर आपको गूगल में मिल जाएगा। तो यहाँ पर मान लीजिए हमको अभी सौ जी बी का एक अलग जो है ड्राइव हमको बनाना है। तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर देखिए इधर मेगाबाइट है, मेगाबाइट टू यहाँ गीगाबाइट कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमको जो है सौ एम सौ जी बी का हमको बनाना है, तो यहाँ पर हम हंड्रेड यहाँ पर डाल देते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो है ये मेगाबाइट है, तो इसको हम जी बी में कर देते हैं। इसको जो है हम यहाँ पर गीगाबाइट टू हमको एम बी करना है। तो देखिए अगर यदि हम यहाँ पर सौ गीगाबाइट डालते हैं तो यहाँ पर देखिए ये एक लाख मेगाबाइट आ गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आ जाना है फिर से यहाँ पर आपको सेटिंग में यहाँ पर आ जाना है। अब यहाँ पर आपको जैसे कि हमको अभी सौ सौ जी बी का बनाना है तो हमको यहाँ पर एक लाख मेगाबाइट यहाँ पर हमको डाल देना है, देख सकते हैं। उसके बाद जो बचा हुआ मेमोरी है आपको नीचे यहाँ पर दिख जाएगा। और जो आप नया ड्राइव बना रहे हैं उसका जो है ये सौ जी बी का एक नया ड्राइव यहाँ पर बन जाएगा। तो यहाँ पर ये मेमोरी डालने के बाद आपको यहाँ पर श्रिंक में फिर से आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ जैसे क्लिक करते हैं तो आपका जो न्यू ड्राइव है, तो अभी जैसे सी है तो आप डी ई एफ जो आपका मर्जी है वो बना सकते हैं, जो आप नाम डालना चाह रहे हैं वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक यहाँ पर डिस्क यहाँ पर आ चुका है, देख सकते हैं ninety seven point six six G B का यहाँ पर बना है। हम हंड्रेड डाले थे लेकिन यहाँ पर थोड़ा कम शो कर रहा है। तो अब क्या करना है, इसको फिर से राइट क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर राइट क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आपको न्यू सैम्पल वॉल्यूम, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर जो है नेक्स्ट करने का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर देखिए फिर से जो है आपको जो साइज़ है इसका आपको टोटल साइज़ डाल देना है, इसका जो आपका साइज़ है कंप्लीट साइज़ आपको इसमें डाल देना है, देख सकते हैं। तो अब जो है ड्राइव का आप नेम यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ देखिए अवेलेबल है ए बी सी आपका बना हुआ रहता है और सिस्टम फोल्डर होता है, सिस्टम का जो ड्राइव होता है वो आपका बना हुआ रहता है। तो यहाँ पर डी से लेके जेड तक आप यहाँ पर कुछ भी ड्राइव का जो है नाम आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट कर देना है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से। तो इस सबको आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको अगर यदि कुछ नया अगर यदि आप नाम रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि यदि हम इसको डॉक्यूमेंट के लिए बना रहे हैं तो हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट लिख दे रहे हैं ड्राइव का नाम, या फिर आप छोड़ भी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर से आपको नेक्स्ट कर देना है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपका जो है ये आपका न्यू ड्राइव। इसके बाद फिर से यहाँ पर फिनिश का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं ये जो है एक न्यू ड्राइव जो है यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। अब जब आप माई कंप्यूटर में जाते हैं, यहाँ पर जब आप माई कंप्यूटर को ओपन करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो है एक न्यू यहाँ पर ड्राइव आपका क्रिएट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर इसमें जो है हम हंड्रेड जो है जीबी डाले थे, लेकिन कुछ सिस्टम में यहाँ पर जो है वो यूज़ हो रहा है, तो इतना जो है अवेलेबल मेमोरी यहाँ पर देखिए मिल चुका है। इसी प्रकार से यदि आप फिर और दूसरा ड्राइव बनाना चाहते हैं तो सेम प्रोसेस फॉलो करके आप जो है अब ई से लेके जेड तक दूसरा ड्राइव भी बना सकते हैं। तो यही इसी प्रकार से अगर यदि आप नया लैपटॉप बाय कर सकते करते हैं तो इसी प्रकार से आप अपना जो अलग अलग ड्राइव को आप बना सकते हैं। यही प्रोसेस है। इसी प्रकार से आप डिस्क को पार्टीशन कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और इसी प्रकार का वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।